हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री जी के द्वारा हर साल Pariksha Pe Charcha का आयोजन किया जाता है और कई छात्र उसमें शामिल भी होते हैं। तो इस बार भी Pariksha Pe Charcha करने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जो है वो ओपन हो चुका है। रजिस्ट्रेशन के डेट की बात करें तो रजिस्ट्रेशन डेट जो है वो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, 11 दिसंबर 2023 से 12 जनवरी 2024 तक है। इसमें क्लास 6 से 12 तक के बच्चे शामिल हो सकते हैं, यानी क्लास 6 से 12 तक के बच्चे अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। साथ ही साथ उनके पेरेंट्स, उनके टीचर भी इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसका पूरा स्टेप्स मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूं, तो ध्यान से देखिएगा।
इसके लिए सबसे पहले अपने मोबाइल से किसी भी वेब ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। मेरे मोबाइल में गूगल क्रोम है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ सर्च में आपको टाइप करना है इनोवेट इंडिया। जैसे ही आप इनोवेट इंडिया सर्च करेंगे, यहाँ देखिए माई जी ओ वी इनोवेट करके साइट ओपन हो जाती है, innovate India dot my G O V dot in. यहाँ पास आप देख रहे होंगे Pariksha Pe Charcha 2024 दिख रहा होगा, 2024। आप इस पर टच करेंगे। इस पर टच करने के बाद सीधे लॉगिन का ऑप्शन आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा, या यहाँ पास आप देखिए लॉगिन विथ ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा होगा, सर्वर वन, सर्वर टू और सर्वर वन। किसी भी सर्वर का यूज़ करके आप लॉगिन हो सकते हैं with the help of OTP. यहाँ पास लॉगिन विथ ओटीपी पे टच करेंगे। इसको टच करने के बाद यहाँ पास अपना नाम इंटर करेंगे। जैसे मैं अपना नाम इंटर कर लेता हूँ। उसके बाद आप अपना कोई भी मोबाइल नंबर जो आपके पास अवेलेबल हो, जिसमें ओटीपी आए और आप लॉगिन हो सके, या आपके पास ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी के थ्रू भी आप लॉगिन हो सकते हैं। सबसे बेटर होता है मोबाइल नंबर। चलिए मैं मोबाइल नंबर इंटर कर लेता हूँ यहाँ पास, और उसके बाद लॉगिन विथ ओटीपी कर लीजिए। इस एरिया में आपको जैसे ही ओटीपी आएगा इंटर कर लीजिएगा, then वो लॉगिन हो जाएगा। देखिए ओटीपी आ गया 163158, then submit. Submit करने के बाद देखिए लॉगिन हो चुका है। टॉप में आप देख पा रहे होंगे हाई करके मैसेज दिख रहा है। स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पास ऑप्शन दिख रहा होगा पार्टिसिपेट नाउ का, तो पार्टिसिपेट नाउ पे आप टच कीजिएगा। जैसे ही आप पार्टिसिपेट नाउ पे टच करते हैं, देखिए यहाँ पास पार्टिसिपेट एज करके ऑप्शन दिख रहा होगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो पहला वाला जो ऑप्शन दिख रहा होगा सबमिट का, उस पर टच करना है। अगर पार्टिसिपेट थ्रू टीचर लॉगिन, अगर टीचर के लॉगिन आईडी से किसी बच्चे का अगर पार्टिसिपेट करवाना है तो सेकेंड वाला ऑप्शन। थर्ड वाला जो है टीचर खुद भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उनके लिए है। लास्ट में दिया है पेरेंट के लिए, पेरेंट भी परीक्षा में चर्चा में शामिल हो सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन दिखाता हूँ, जहाँ पर बच्चे खुद से सेल्फ पार्टिसिपेशन का दिया हुआ है। ये जो पार्टिसिपेशन है क्लास 6 से 12 तक के बच्चों के लिए है। यहाँ सबमिट पे आप टच कीजिएगा।
सबमिट पे टच करने के बाद यहाँ पर देखिए स्टूडेंट का नाम, last name, email ID, mobile number, gender, date of birth, class अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। देन क्लास सेलेक्ट करने के बाद यहाँ एड्रेस और पेरेंट्स का नाम, स्कूल जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं उस स्कूल का नाम यहाँ इंटर कर लीजिएगा। जैसे अगर आप डीएवी में पढ़ते हैं तो यहाँ पास आप सीबीएसई सेलेक्ट करेंगे, सीबीएसई प्राइवेट स्कूल, और उसके बाद एड्रेस डाल दीजिएगा। कंट्री बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है इंडिया। स्टेट अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा जो आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता हो, और पिन कोड डाल लीजिएगा। उसके बाद यहाँ कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, करीब फाइव क्वेश्चंस दिए हुए हैं। यहाँ पास अगर पीएम से, प्रधानमंत्री जी से अगर आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो इस चैट बॉक्स में आप टाइप करके उसको सबमिट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर सबमिट बटन पे आप टच करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे टच करेंगे देन आपका एक सर्टिफिकेट जनरेट होगा जिसे आप अपने ग्रुप में या टीचर को शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।